आज मैं आप लोगों के साथ में vrat me khai jane wali दो तरह की ऐसी रेसिपी शेयर कर रही हूँ जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी होंगी और बनाने में बहुत ही आसान है। यकीन मानिए, अगर आप इसे बनाकर खाएंगे तो आप इसे बिना vrat के भी बनाना चाहेंगे, क्योंकि ये होती बहुत ही टेस्टी है।
हेलो फ्रेंड्स, मैं Nidhi, मेरे चैनल hopewithnidhi में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। Friends, hamesa ki tarah आज फिर एक नई रेसिपी लेकर आई हूँ। होप ये video आपको अच्छा लगे। अगर video अच्छा लगे तो video को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं video को।
तो सबसे पहले हम बनाएंगे यहाँ पे vrat me खाए जाने वाले आलू। तो सबसे पहले यहाँ पे हमने आलूओं को बॉयल करके और छील के इस तरीके से कट कर लिया है। तो आप छोटे बड़े पीसेस अपने हिसाब से रख सकते हैं। यहाँ पे सारे आलूओं को मैंने कट कर लिया है। अब हम गैस ऑन करके एक कढ़ाई में थोड़ा सा देसी घी ऐड करेंगे। आप जो भी कुकिंग ऑयल यूज़ करते हो वो यहाँ पे यूज़ करें। अब हम इनमें थोड़े से मूंगफली के दाने फ्राई कर लेंगे। आप चाहें तो मूंगफली के दानों को रोस्ट भी कर सकते हैं, लेकिन फ्राई करने से थोड़ा जल्दी हो जाता है, इसलिए मैंने यहाँ पे फ्राई कर लिए हैं। हमने दानों को निकाल लिया है। अब हम उसी घी में थोड़ा सा मखाने भी हम फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए, मखाने या फिर मूंगफली सभी चीज़ें ऑप्शनल है। अगर आप जो भी चीज़ें नहीं पसंद करते हैं या नहीं खाते हैं vrat में, उन्हें स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ पे मखानों को भी हमने निकाल लिया फ्राई करके। बचे हुए घी में हमने एक छोटा चम्मच जीरा ऐड किया है और थोड़े से बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड की है। तो तीखा आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। और अब हमने ये जो बॉयल आलू थे हमने कट किए थे वो हम इसमें ऐड कर देंगे, चला देंगे। थोड़ा सा हम यहाँ पे vrat में खाने वाला नमक ऐड कर देंगे या आप स्वाद के अनुसार ऐड करें और बस इन्हें हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए इस तरीके से आलू आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अब हमने जो फ्राई किए हुए मूंगफली के दाने थे वो ऐड कर दिए और मखाने भी ऐड कर दिए। अब हम इन्हें अच्छे से फ्राई करेंगे। जो कढ़ाई में थोड़ा-थोड़ा आलू लग जाता है, यकीन मानिए वो खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो आप इस तरीके से इन्हें अच्छे से फ्राई कर लें। तो आलू देखिए झटपट कितनी जल्दी बन गए हैं और ये बहुत ही टेस्टी हैं। तो यहाँ पे आलू बन के तैयार हैं, हम इन्हें सर्व कर लेते हैं। आप इन्हें बिना vrat के भी चाय के साथ भी खा सकते हैं। तो ये देखिए देखने में बहुत ही यम्मी लग रहे हैं और आप एक बार खा लेंगे तो काफ़ी देर तक पेट भरा भरा रहेगा। तो ये बच्चों को भी आलू बहुत पसंद आते हैं। तो आप इन्हें कैसे बनाते हैं, क्या इसी तरीके से बनाते हैं, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो आलू तो बन के तैयार है। अब हम दूसरी रेसिपी आपके साथ में शेयर करने जा रहे हैं। तो अब हम बनाएंगे vrat me khai jane wali poori। तो यहाँ पे देखिए मैंने यहाँ पे आटा लिया है कुट्टू का। तो इस तरीके से ये ग्र-, अ, कोई भी ग्रॉसरी शॉप में आसानी से मिल जाता है या सुपर स्टोर में। तो ये इस तरीके का होता है। आप सिंघाड़े का आटा भी ले सकते हैं। तो कुट्टू का आटा हमने लिया है एक बाउल में और उसके बाद दो हमने बॉयल किए हुए आलू को अच्छे से ठंडा कर लिया है। और अब हम इन्हें ग्रेट कर लेंगे, यानी कि कद्दूकस कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आप मैश करेंगे अगर तो हो सकता है उसमें थोड़े से गुलथियाँ रह जाएं आलू में, उसके टुकड़े रह जाएं, इसलिए हम यहाँ पे कद्दूकस कर लेंगे। तो आलूओं को मैंने यहाँ पे कद्दूकस कर लिया है। अब ये जो हमने कुट्टू का आटा निकाला था वो हम इसमें ऐड करेंगे। ये देखिए इस तरीके से। तो फ्रेंड्स, आप इन्हें vrat में ज़रूर खाइएगा बना के, बहुत ही टेस्टी आलू लगती है। तो मैंने यहाँ पे दो बाउल टोटल आटा लिया है और अब हम क्या करेंगे, इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे। उसके पहले हम यहाँ पे थोड़ा सा हरी मिर्च ऐड करेंगे तीखेपन के लिए, और थोड़ा सा vrat me khai jane wala नमक ले लेंगे, सेंधा नमक जिसे कहते हैं, और इसे भी थोड़ा ही ऐड करेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं, क्योंकि हम इसके साथ कोई भी चटनी या सब्जी यूज़ करेंगे खाने में। थोड़ा सा हमने जीरा ऐड किया है और बहुत ही थोड़ा सा लगभग एक छोटा चम्मच हम यहाँ पे घी ऐड कर लेंगे और अब हम इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे अभी हम पानी का यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि पहले आपको ये ड्राई लगेगा, लेकिन अगर आप हो सकता हो पहले यूज़ कर ले तो जो ये आटा है ये गीला भी हो सकता है, तो इसलिए पहले अच्छे से मिक्स कर लें। फिर ज़रूरत लगी मुझे तो मैंने थोड़ा सा पानी इसमें ऐड किया है। पानी बहुत ही थोड़ा थोड़ा ऐड करना है, ध्यान रहे ये आटा गीला नहीं होना चाहिए, इसका डो लूज़ नहीं होना चाहिए, क्योंकि रखने पे ये थोड़ा लूज़ ही हो जाता है। आटा गूँथ गया है, हम इसे रख देंगे ढक के। और इधर गैस ऑन करके हमने कढ़ाई में थोड़ा सा घी ऐड किया है। आप जो भी तेल या घी खाते हो वो ऐड करें। और यहाँ पे आटा भी थोड़ी देर रेस्ट हो चुका है, तो अब हथेलियों को हम थोड़ा सा ग्रीस कर लेंगे। और यहाँ पे देखिए एक बार आटे को और इस तरीके से मसल लेंगे और बस छोटे-छोटे पेड़े बना लेंगे, यानी कि लोइयाँ बना लेंगे। और चाहे तो आप अगर आप बेलते हैं तो हो सकता हो चिपके ये चकले में या फिर किनारे से क्रैक हो, तो आप इस तरीके से हथेलियों में बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। तो ये देखिए ना, मोटी या पतली जैसी भी आपको खानी हो आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। यहाँ पे इतनी मैंने पूड़ियाँ बना ली हैं और अब हम इन्हें फ्राई करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से आप vrat में बनाइए, बहुत ही टेस्टी पूड़ियाँ बनती हैं। vrat में तो इसे सभी लोग लगभग बनाते हैं, तो आ, मैंने सोचा आपके साथ में भी शेयर करती हूँ। फ्रेंड्स, अगर video अच्छा लग रहा हो तो video को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल पे आपको vrat की और भी recipes मिलेंगी, या फिर आप चाहें तो vrat ki recipe नाम से एक प्लेलिस्ट है, आप वहाँ जा कर के और vrat की recipes देख सक देख सकते हैं। उसमें आपको बहुत सारी बहुत ही टेस्टी टेस्टी vrat की recipes मिल जाएंगी। तो यहाँ पे देखिए पूड़ी फ्राई हो गई है और दूसरी पूड़ी को भी हम इस तरीके से थोड़ा सा पलट लेंगे। तो मैंने इसमें बहुत ज़्यादा घी नहीं भरा हुआ है क्योंकि फिर बच जाता है, तो फिर वो ये लगता है कि हाँ इसको अब दोबारा यूज़ करना पड़ेगा, तो इसलिए कोशिश करें कम घी में ही फ्राई कर ले। और ये देखिए पूड़ियाँ बन के तैयार हैं। तो इसी तरीके से मैं बाकी की पूड़ियाँ भी फ्राई कर लूँगी। तो यहाँ पे देखिए vrat की जो पूड़ियाँ हैं बन के तैयार हैं।
तो आप इन्हें कब बना रहे हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आप, आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो फ्रेंड्स प्लीज़ video को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल पे अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस किया कीजिए। आप सभी ने video देखा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.